Good morning students. Last class में हमने सिलेक्शन रूल पढ़ रहे थे फॉर इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी, तो हमने पैरिटी का टॉपिक पढ़ लिया था। इसको मैं थोड़ा सा रिवाइज करा देती हूँ आप लोगों को। पैरिटी में हमें, पैरिटी क्या होती है, which represent the behaviour of orbital with respect to inversion. ठीक है, तो ये बिहेवियर ऑफ ऑर्बिटल को बताती है विद रिस्पेक्ट टू इन्वर्जन। ठीक है, तो इसमें हम क्या देखते हैं कि सेंटर ऑफ इन्वर्जन से, देखो ये बॉन्डिंग वे में दो सिग्मा ऑर्बिटल्स, दो एस ऑर्बिटल्स बॉन्डिंग वे में एक दूसरे को अट्रैक्ट करें प्लस प्लस वाले, तो ये बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बना सिग्मा जी। ठीक है, इस सिग्मा जी में वेव फंक्शन का साइन इधर भी प्लस है और इधर भी प्लस है, और ये हमारा सेंटर ऑफ इन्वर्जन है ये वाला। ठीक है, तो सेंटर ऑफ इन्वर्जन से हम दोनों डायरेक्शन में ट्रैवल करेंगे इक्वल डिस्टेंस पे, यहाँ भी हम गए और इधर भी आए, तो दोनों तरफ हमें वेव फंक्शन का सेम साइन मिला, तो वो होती है इवन पैरिटी, जिसको हम जी से रिप्रेजेंट करते हैं। अब देखो अगर ये एस ऑर्बिटल्स जो हैं वो एंटी बॉन्डिंग वे में एक दूसरे के साथ कंबाइन होते हैं, प्लस वाला माइनस के साथ कंबाइन होता है, प्लस वाला माइनस के साथ कंबाइन होता है, तो एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा। ठीक है, तो इसमें सेंटर ऑफ इन्वर्जन ये वाला पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है centre of inversion. Centre of inversion से इस तरफ आए हम माइनस साइन, इस तरफ गए प्लस साइन। ठीक है, तो साइन चेंज हो गया, साइन वेव फंक्शन का साइन चेंज हो गया, तो इसको हम बोलेंगे ऑड पैरिटी, जिसको हम यू से रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, लेकिन अगर हम पी ऑर्बिटल्स के केस में देखें तो बॉन्डिंग में क्या होगा, बॉन्डिंग में प्लस प्लस माइनस माइनस के साथ इंटरेक्ट करेगा, बॉन्डिंग में मैं एक दूसरे के साथ अट्रैक्ट करेंगे ये, तो ये सेंटर ऑफ इन्वर्जन से ऊपर की तरफ जाएंगे हम प्लस साइन है वेव फंक्शन का, नीचे की तरफ आएंगे माइनस साइन है, तो साइन चेंज हो गया। तो पाई जो ऑर्बिटल्स होंगे यहाँ पे वो ऑड पैरिटी के होंगे, यू होंगे। और अगर वो एंटी बॉन्डिंग वे में अट्रैक्ट करेंगे एक दूसरे को तो इस तरह से ऑर्बिटल्स की शेप आएगी हमारी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स की, जिसमें इस तरफ आए तो हम वेव फंक्शन का माइनस साइन, इस तरफ अपोजिट डायरेक्शन में गए तो माइनस, इस तरफ गए तो प्लस, इस तरफ गए तो प्लस, मतलब सेंटर ऑफ इन्वर्जन से इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल करने पर हमें इक्वल वेव फंक्शन का साइन मिल रहा है। तो हमारी पैरिटी कैसी होगी यहाँ पे, इवन पैरिटी, जिसको हम जी से रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, यानी कि अगर सिग्मा ऑर्बिटल्स हैं और बॉन्डिंग है तो वो इवन पैरिटी शो करेंगे, अगर एंटी बॉन्डिंग है तो वो ऑड पैरिटी शो करेंगे। इसी तरह से हमारे पास में पाई ऑर्बिटल्स हैं, अगर वो बॉन्डिंग में, में जुड़ रहे हैं तो ऑड पैरिटी शो करेंगे, you show करेंगे, और अगर वो एंटी बॉन्डिंग वे में एक दूसरे के साथ अट्रैक्ट हो रहे हैं तो वो इवन पैरिटी शो करेंगे, जिसको हम जी से डिनोट करेंगे। ठीक है, ये टॉपिक आपको ध्यान में होना चाहिए और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। नेक्स्ट हम इसमें देख रहे हैं ट्रम्प सिंबल। नेक्स्ट हम इसमें मल्टीप्लिसिटी ऑफ द स्टेट मैंने आपको समझा दिया था कि जितने भी इलेक्ट्रॉन होंगे उनकी हम टोटल मल्टीप्लिसिटी कैलकुलेट करेंगे, फिर टू एस प्लस वन वाले फार्मूले में पुट करके हम टोटल मल्टीप्लिसिटी कैलकुलेट कर सकते हैं, तो बहुत ईजी है।
नेक्स्ट हम ट्रम सिंबल कर रहे थे। तो ट्रम सिंबल ऑफ मॉलिक्यूल कैसे निकालते हैं, उसके लिए हमें total angular momentum of molecule पता होना चाहिए। Total angular momentum, total angular momentum about internuclear axis अगर ज़ीरो है तो सिग्मा होगा उसका सिंबल, अगर प्लस माइनस वन है तो पाई होगा, प्लस माइनस टू है तो डेल होगा। ठीक है, तो ये हमारे पास में सिंबल है। अब देखो कैसे निकालते हैं, हम एक एग्जांपल लेते हैं। सबसे पहले हम बहुत इजी, सबसे इजी एग्जांपल लेते हैं एच टू प्लस मॉलिक्यूल का। तो एच टू प्लस मॉलिक्यूल जो हमारे पास में है उसके अंदर एक सिग्मा वन एस के अंदर है एक इलेक्ट्रॉन बस। तो अब देखो क्या हुआ हमारा टर्म सिंबल, उसके लिए देखो सिग्मा वन एस है तो सिग्मा ऑर्बिटल है तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में ऑक्यूपाई करा है, जिसका सिग्मा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का एंगुलर मोमेंटम कितना होता है, इसका एंगुलर मोमेंटम सिग्मा का कितना होता है, ज़ीरो होता है। ज़ीरो हो गया तो ज़ीरो के लिए सिंबल क्या हो गया हमारा, सिग्मा हो गया। ठीक है, इसको भी सिग्मा बोलते हैं और इस सिंबल को भी सिग्मा बोलते हैं। ठीक है, तो ये हमारा सिंबल हो गया। तो हमें पता लग गया कि टोटल एंगुलर मोमेंटम सिग्मा है। अब इस सिग्मा के ऊपर ये जो सिग्मा है आपका, इसके ऊपर तो हम लिखेंगे मॉलिक्यूल के टोटल स्पिन मल्टीप्लिसिटी सबस्क्रिप्ट में, और नीचे हम लिखेंगे सुपर सबस्क्रिप्ट में हम लिखेंगे टोटल स्पिन मल्टीप्लिसिटी, और सबस्क्रिप्ट में हम लिखेंगे मॉलिक्यूल की पैरिटी। तो सिग्मा तो हमारे पास में टोटल सिंबल आ गया। अब देखो, अब हमें स्पिन मल्टीप्लिसिटी निकालनी, तो हमारे पास में फॉर्मूला क्या है, टू एस प्लस वन है। अब हमें पता है कि एच टू प्लस मॉलिक्यूल में एक ही इलेक्ट्रॉन है, तो स्पिन एक इलेक्ट्रॉन, सिंगल इलेक्ट्रॉन की स्पिन कितनी होगी, हाफ होगी। तो two multiply by half plus one, तो हमारे पास टोटल स्पिन मल्टीप्लिसिटी कितनी आ गई, टू आ गई। तो इसके ऊपर हम क्या मार्क कर देंगे, टू मार्क कर देंगे। अब पता है, मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया, आपको पता है कि इलेक्ट्रॉन किसके अंदर है, एच टू प्लस में सिग्मा वन एस के अंदर प्रेजेंट है, यानी कि सिग्मा वन एस क्या, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, और बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की पैरिटी क्या होती है, सिग्मा बॉन्डिंग की जी होता है। तो इसका टर्म सिंबल बहुत ईजी क्या बन गया, टर्म सिंबल क्या बन गया एच टू पॉजिटिव का, two spin multiplicity, sigma total angular momentum और जी इसकी पैरिटी, ये सिंबल हो गया, बहुत ईजी है। नेक्स्ट एक एग्जांपल हम और ले लेते हैं, हम ओ टू मॉलिक्यूल का ले लेते हैं एग्जांपल, ओ टू मॉलिक्यूल का। तो ओ टू में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, एट इलेक्ट्रॉन एक ऑक्सीजन के, दूसरे के भी एट, सिक्सटीन हो गए। तो आप लोगों ने पढ़ रखी होगी, ये इलेवेंथ क्लास से आप लोग पढ़ रहे हो, तो sigma one S two, sigma star one S two, इसी तरह से हम इसकी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कॉन्फ़िगरेशन पढ़ेंगे। तो लास्ट में हमारे पास में आएगा two P X one and two P Y one, यानी कि हमारे पास ऑक्सीजन के अंदर दो इलेक्ट्रॉन है, एक टू पी एक्स में है और दूसरा किसमें है, टू पी, दूसरा किसमें है, टू पी वाई में है। ठीक है, अब देखो ये डिपेंड करता है कि इसका टर्म सिंबल क्या होगा, सिग्मा होगा या पाई होगा। अगर दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन एक दूसरे से अपोजिट डायरेक्शन में ट्रैवल कर रहे हैं तो टोटल एंगुलर मोमेंटम उस केस में ज़ीरो हो जाएगा। सॉरी, एक ही ऑर्बिटल को ऑक्यूपाई कर रहे हैं तो टोटल एंगुलर मोमेंटम ज़ीरो हो जाएगा, और क्योंकि स्पिन कैंसिल आउट हो जाएंगे। अगर वो डिफरेंट ऑर्बिटल्स में ऑक्यूपाई करे तो टोटल एंगुलर मोमेंटम पाई से डिनोट करेंगे हम। आई बात समझ में? अब देखो, in case of O two in the ground state two electron occupy different orbitals. अभी मैंने आपको बताया एक टू पी एक्स में है, एक दूसरा टू पी वाई में है, with parallel spin, and the overall parity of molecule क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। क्योंकि अभी आपने देखा कि, अ, पाई ऑर्बिटल्स जो होते हैं, ये यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि पाई ऑर्बिटल्स जो होते हैं वो बॉन्डिंग में, में अब दोनों है ना, बॉन्डिंग में ही तो है दोनों इलेक्ट्रॉन, एक टू पी एक्स में दूसरा टू पी वाई में, स्टार वाले में तो कोई नहीं है ना, टू पी स्टार वाले में कोई नहीं है। तो हमने टू पी एक्स में टू पी वाई में इलेक्ट्रॉन देखा तो टू पी एक्स भी बॉन्डिंग है और टू पी वाई भी बॉन्डिंग है, तो दोनों की पैरिटी क्या होगी, जी होगी। टू पी एक्स की पैरिटी जी, टू पी वाई की पैरिटी जी, तो ओवरऑल पैरिटी क्या होगी मॉलिक्यूल की, G multiply by G is equal to G होगी। ठीक है, तो क्लोज जी पैरिटी आ गई। अब देखो सिंबल, टर्म सिंबल क्या बन गया इसका, अगर दोनों सिग्मा हमारा क्या आ गया, टोटल एंगुलर मोमेंटम आ गया। क्यों? क्योंकि, अ, the term symbol sigma will be used if electrons are orbiting in opposite direction. Opposite direction में इलेक्ट्रॉन अगर मान लीजिए हमारे पास में रोटेट कर रहे हैं, ठीक है, तो अब टोटल स्पिन मल्टीप्लिसिटी कितनी आ गई, टू एस प्लस वन के अकॉर्डिंग। अब दो इलेक्ट्रॉन है, एक टू पी एक्स में, एक दूसरा टू पी वाई में, तो टोटल स्पिन कितनी होगी, एक इलेक्ट्रॉन की हाफ होगी, दूसरे की भी क्या होगी, हाफ होगी, तो हाफ प्लस हाफ कितना हो गया, वन, तो two multiply by one plus one कितना हो गया, थ्री, तो इसकी टोटल स्पिन मल्टीप्लिसिटी थ्री आ गई और जी इसकी पैरिटी आ गई। अब यहाँ पे हम पाई ऑर्बिटल्स में एक चीज़ और ऐड करते हैं जिसको हम बोलते हैं, अम, रिफ्लेक्शन सिमेट्री, जिसको हम प्लस या माइनस साइन से डिनोट करते हैं। अब रिफ्लेक्शन सिमेट्री कैसे देखते हैं, देखो रिफ्लेक्शन सिमेट्री देखने के लिए हमें मॉलिक्यूल का बिहेवियर चेक करना पड़ता है इन द रिफ्लेक्शन प्लेन। तो ओ टू के केस में क्या है, lastly the subscript superscript plus minus on term symbol sigma can be added to show the behavior of molecular wave function on reflection in the plane containing nuclei. In case of O2, एक इलेक्ट्रॉन टू पी एक्स में है और दूस जो कि टू पी एक्स वाला जो इलेक्ट्रॉन है which can change its sign on reflection in the Y Z plane. Two P X में जो इलेक्ट्रॉन है वो वाई जेड प्लेन में अपने रिफ्लेक्शन के साइन को चेंज कर रहा है, लेकिन टू पी वाई वाला चेंज नहीं कर रहा है। ठीक है, तो हमें ओवरऑल रिफ्लेक्शन सिमेट्री क्या मिल गई, यानी कि जो चेंज कर रहा है उसकी रिफ्लेक्शन सिमेट्री क्या होगी, प्लस, जो नहीं कर रहा उसकी क्या होगी, minus, total plus plus multiply by minus is equal to minus. तो हमारा फुल्ली टर्म सिंबल क्या बन गया, थ्री सिग्मा जी माइनस, ये बन गया। ठीक है, अब देखो सिलेक्शन रूल क्या क्या है electronic spectra के, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है आपको, ये सिलेक्शन रूल्स है हमारे पास में, बहुत ईजीली आप इनको ध्यान रख सकते हो, सिलेक्शन रूल्स हैं ये। पहला सिलेक्शन रूल क्या है, only those transitions will be allowed between the states for which the difference in component of orbital angular momentum along z axis should be 0 और प्लस माइनस वन। यानी कि total angular momentum, change in total angular momentum या तो ज़ीरो या प्लस माइनस वन हो, यानी कि सिग्मा टू सिग्मा। अब सिग्मा टू सिग्मा ट्रांजिशन हो रही है तो total angular momentum, change in angular momentum क्या हो गया, ज़ीरो हो गया। सिग्मा से पाई भी पॉसिबल है क्योंकि टोटल एंगुलर मोमेंटम इस केस में कितना आएगा, प्लस वन आएगा, क्योंकि सिग्मा के लिए एंगुलर मोमेंटम ज़ीरो होता है और पाई के लिए वन होता है। तो यहाँ से यहाँ ट्रांजिशन पॉसिबल है ना, क्योंकि चेंज तो वन का ही आ रहा है। पाई से सिग्मा भी पॉसिबल है क्योंकि चेंज कितना आ रहा है, माइनस वन का आ रहा है। तो ऐसी सारी ट्रांजिशंस पॉसिबल हो जाएंगी। अब डेल से, अब अगला टोटल एंगुलर मोमेंटम टू होता है, उसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं, डेल से। डेल से पाई के लिए पॉसिबल है, पाई से डेल के लिए पॉसिबल है, लेकिन सिग्मा से क्या डेल के लिए पॉसिबल है, नो। क्यों पॉसिबल नहीं है, क्योंकि टोटल एंगुलर मोमेंटम इसके लिए कितना है, ज़ीरो, इसके लिए कितना है, टू। तो सिलेक्शन रूल को फॉलो नहीं कर रहा ना ये। सिलेक्शन रूल क्या कहता है कि change in angular momentum either should be zero और should be plus minus one. ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास सिलेक्शन रूल क्या है कि reflection symmetry molecule transitions are allowed only between states having same multiplicity. Multiplicity molecule की सेम होनी चाहिए। सेम मल्टीप्लिसिटी का मतलब क्या है, अगर सिंगलेट है तो सिंगलेट से singlet two S plus one की वैल्यू, मल्टीप्लिसिटी का मतलब क्या है, टू एस प्लस वन की वैल्यू चेंज नहीं होनी चाहिए। यानी कि मान लिया जाए सिंगलेट है तो सिंगलेट से ही पर ही ट्रांजिशन होनी चाहिए, डबलेट है तो डबलेट पर ही ट्रांजिशन होनी चाहिए, ट्रिपलेट है तो ट्रिपलेट से ही ट्रांजिशन होनी चाहिए। नेक्स्ट सिलेक्शन रूल हमारा क्या पास में क्या है कि रिफ्लेक्शन सिमेट्री अलाउड नहीं है यहाँ पे, change in reflection symmetry allowed नहीं है, यानी कि प्लस रिफ्लेक्शन सिमेट्री वाला प्लस, प्लस से प्लस पर ही जाएगा ट्रांजिशन, माइनस से माइनस पर ही होगी, प्लस प्लस से माइनस पे अलाउड नहीं है। नेक्स्ट क्या है हमारे पास में कि parity of molecule should change, parity change होनी चाहिए मॉलिक्यूल की, यानी कि अगर मॉलिक्यूल पहले ग्राउंड स्टेट में जी में है तो एक्साइटेड स्टेट में वो किस में पहुंच जाएगा, यू में, अगर यू में है तो जी में। जी से जी पर जो ट्रांजिशन होंगी वो पॉसिबल नहीं होंगी, यू से यू पर भी ट्रांजिशन पॉसिबल नहीं होंगी। तो चार सिलेक्शन रूल है, बहुत ईजी हैं, क्या क्या हैं वो देख लेते हैं हम। पहला सिलेक्शन रूल क्या था कि मॉलिक्यूल का total angular momentum change should be zero और प्लस माइनस वन। दूसरा क्या है कि सेम मल्टीप्लिसिटी होनी चाहिए मॉलिक्यूल की एक्साइटेड स्टेट और ग्राउंड स्टेट वाले में, ठीक है, तभी ट्रांजिशन पॉसिबल होगी। सिंगलेट से सिंगलेट और ट्रिपलेट से ट्रिपलेट और इसी तरह से ट्रिपलेट से सिंगलेट या ट्रिप सिंगलेट से ट्रिपलेट पॉसिबल नहीं होगी। नेक्स्ट क्या है कि मॉलिक्यूल की रिफ्लेक्शन सिमेट्री भी चेंज नहीं होनी चाहिए, ठीक है, प्लस प्लस अगर ग्राउंड स्टेट में प्लस रिफ्लेक्शन सिमेट्री है तो एक्साइटेड में प्लस होनी चाहिए।
माइनस आया तो माइनस होनी चाहिए। नेक्स्ट हमारे पास में क्या है, parity should change, parity change होनी चाहिए, यानी कि जी में है तो अगर ग्राउंड स्टेट में जी में पैरिटी है, जी पैरिटी है तो एक्साइटेड स्टेट में पैरिटी क्या हो जाएगी, यू हो जाएगी। अगर यू है तो जी हो जाएगी। जी से जी या यू से you transition forbidden होंगे, और इस सिलेक्शन रूल को हम बोलते हैं लेप्रोइट सिलेक्शन रूल, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास में molecular orbitals involve in electronic transition. कौन से ट्रांजिशंस में मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल इन्वॉल्व होते हैं, तो ये बहुत ईजी और बहुत आसान क्वेश्चन टॉपिक है। तो इसमें देखो मॉलिक्यूल के कोई भी मॉलिक्यूल उसके पास में कौन कौन से मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स होंगे, या तो सिग्मा होगा, या तो सिग्मा होगा, या पाई होगा, या एन होगा नॉन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, या हमारे पास में पाई स्टार होगा, या हमारे पास में सिग्मा स्टार होगा, ठीक है। ये पांच ऑर्बिटल्स होते हैं। भाई सिग्मा है तो सिग्मा स्टार भी होगा, पाई है तो पाई स्टार भी होगा, जो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है तो एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल भी होंगे ना, और एन भी होगा, नॉन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स भी होंगे हमारे पास में। अब देखो, अब देखो नॉन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स के कॉरस्पॉन्डिंग हमारे पास में एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स उनके नहीं होते हैं, ठीक है। तो in case of homonuclear diatomic molecules like H two N two, इस तरह से हमारे पास में मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स हैं, तो उनमें highest occupied molecular orbital ground state में होगा जो कि बॉन्डिंग होगा, और lowest unoccupied molecular orbital anti bonding में होगा, ठीक है। तो वहाँ पे जो ट्रांजिशंस पॉसिबल हो जाएंगी वो शॉर्टर वेवलेंथ में होती है और अल्ट्रावायलेट रीजन में आती है जो कि हमें शो नहीं होती, ठीक है। तो देखो अब देखो एच टू मॉलिक्यूल है हमारे पास में, सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं हम एच टू का। एच टू मॉलिक्यूल है, अब एच टू मॉलिक्यूल के पास दो इलेक्ट्रॉन और दोनों के दोनों सिग्मा वन एस टू में है, तो सिग्मा वन एस टू में है तो एक, अब सिग्मा वन एस, अब देखो एच टू मॉलिक्यूल बना कैसे होगा भाई, एक हाइड्रोजन का भी वन एस दूसरे हाइड्रोजन के भी वन एस के साथ में कंबाइन होता है, दो एटॉमिक ऑर्बिटल कंबाइन हुए हैं तो दो ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल फॉर्म होते हैं, एक होगा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जिसको हम सिग्मा वन एस बोलेंगे, दूसरा होगा एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जिसको हम सिग्मा वन एस बोले, सिग्मा स्टार वन एस बोलेंगे। अब दो, एक एक इलेक्ट्रॉन इसके पास में था, एक इलेक्ट्रॉन इसके पास में था, तो दोनों कहाँ ऑक्यूपाई होगी, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में ऑक्यूपाई होगी, तो एंटी बॉन्डिंग इसका खाली पड़ा है, खाली पड़ा है और काफ़ी हाई एनर्जी का होगा बॉन्डिंग के कंपैरिजन में। तो यहाँ पे जो वेवलेंथ होगी वो शॉर्टर वेवलेंथ होगी, यानी कि शॉर्टर वेवलेंथ का मतलब क्या है, एनर्जी ज़्यादा यूज़ हो जाएगी, ज़्यादा एनर्जी यूज़ हो जाएगी बॉन्डिंग से। अगर बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल से electron anti bonding molecular orbital में ट्रैवल करेगा तो it require high energy, जो कि विजिबल रीजन के अंदर शो नहीं होती है और हमें ट्रांजिशन शो नहीं होती, वो अल्ट्रा वायलेट रीजन के अंदर चली जाती है ट्रांजिशन। ठीक है, जो भी इस तरह के होमो एटॉमिक मॉलिक्यूल्स होंगे उनकी बात कर रहे हैं। अब देखो सेकंड हम एग्जांपल ले सकते हैं जिन ऑर्बिटल्स के अंदर पाई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब पाई इलेक्ट्रॉन्स अगर मॉलिक्यूल के पास में है तो एक पाई बॉन्डिंग मॉलिक्यूल ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन था, ठीक है, वो एंटी बॉन्डिंग में भी ट्रैवल कर गया, ठीक है, दो इलेक्ट्रॉन थे यहाँ पे पाई में, वो ट्रैवल करके एक एंटी बॉन्डिंग में चला गया। दूसरी स्टेज क्या हो सकती है ट्रांजिशन की यहाँ पे कि नहीं, पाई वाले तो एज it is रहे, नॉन बॉन्डिंग से एक इलेक्ट्रॉन एंटी बॉन्डिंग में ट्रैवल कर जाए, ठीक है। अब देखो इसमें तो फर्स्ट वाले केस में तो हमने क्या दिखाया है कि मॉलिक्यूल की स्पिन चेंज हो गई है, सॉरी मॉलिक्यूल की स्पिन चेंज नहीं हुई है, दो इलेक्ट्रॉन ऐसे थे ऊपर जाके एक्साइटेड स्टेट में इलेक्ट्रॉन डाउनवर्ड स्पिन में ही रहा। अब यहाँ पे क्या है कि मॉलिक्यूल की स्पिन भी इन्वर्ज हो गई है, दो मॉलिक्यूल ऐसे थे लेकिन ऊपर वाले में जाके वो ये वाला मॉलिक्यूल, ये वाला इलेक्ट्रॉन क्या है, दो इलेक्ट्रॉन थे अपोजिट डायरेक्शन में, ऊपर वाले इलेक्ट्रॉन ने अपनी स्पिन को इन्वर्ट कर लिया और यहाँ पे भी हमने स्पिन ऑफ इन्वर्जन दिखाया हुआ है। तो इसको बोलेंगे ट्रिपलेट एक्साइटेड स्टेट, क्योंकि दोनों सेम स्टेट में हो गए ना, ये वाला और ये वाले की मल्टीप्लिसिटी क्या सेम है, प्लस हाफ इसकी, मतलब हाफ इसकी हाफ इसकी, दोनों का सेम साइन है। यहाँ पे सिंगलेट एक्साइटेड स्टेट बोलेंगे मॉलिक्यूल, क्योंकि यहाँ के स्पिन इन्वर्जन है, स्पिन इन्वर्जन है, ठीक है। तो टोटल स्पिन कितनी हो जाएगी मॉलिक्यूल की, कैंसिल आउट हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। अब कोई सिंपल ऑल्फिन है, कोई एल्कीन है सिंपल। अब देखो सिंपल एल्कीन है, एल्कीन जैसे सबसे सिंपल एल्कीन का एग्जांपल है तो मैं C H two double bond C H two. तो इस एल्कीन के अंदर क्या होता है, एक कार्बन दूसरे कार्बन के अंदर सिग्मा बॉन्ड के साथ साथ में पाई बॉन्ड भी बनाता है, ठीक है, पाई बॉन्ड भी बनाता है। तो इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स कहाँ कहाँ होंगे, absorption in about 170 nanometer in such molecules pi pi transitions takes place होती हैं। पाई पाई ट्रांजिशन क्यों? क्योंकि बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में होती है और एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में होते हैं, सॉरी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन होते हैं यहाँ पे, वो ही पाई में, ठीक है। हाँ, जैसे सी एच टू की स्ट्रक्चर अगर मैं आपको बना के दिखाना चाहूँ तो ऐसे बनेगी। तो ये एक वाला तो सिग्मा इलेक्ट्रॉन है, दूसरे वाला पाई। तो पाई बॉन्डिंग में आपके पास में दो इलेक्ट्रॉन है, तो पाई से पाई स्टार के अंदर ट्रांजिशन यहाँ पे पॉसिबल है। यहाँ पे कोई नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन नहीं है, इसके पास कोई इलेक्ट्रॉन फ्री नहीं है नॉन बॉन्डिंग में, ना इसके पास है, तो नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन यहाँ पे है ही नहीं। तो ट्रांजिशन कहाँ होगी, पाई पाई स्टार में। अब आपको दिखाई दे रहा होगा कि पाई से पाई स्टार के अंदर जो ट्रांजिशन हो रही है या सिग, अगर देखो सिग्मा से सिग्मा स्टार के, अब सिग्मा स्टार कहाँ है, यहाँ पे कहीं है, तो सिग्मा स्टार के लिए काफ़ी हाई एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है जो कि विजिबल रीजन के अंदर नहीं आती। लेकिन पाई और पाई स्टार के बीच में गैप कम है तो वो किसमें आ जाएगा, 170 नैनोमीटर में आ जाएगा। अगर डबल बॉन्ड की, डबल बॉन्ड ज़्यादा होंगे हमारे पास में, जैसे कैरेट होती है, कैरोटीन होती है, उसके अंदर, उसके अंदर 11 डबल बॉन्ड होते हैं। जितने ज़्यादा डबल बॉन्ड होंगे उतना ज़्यादा पाई पाई स्टार के बीच गैप कम हो जाएगा। गैप कम हो जाएगा तो काफ़ी लो एनर्जी की रिक्वायरमेंट पड़ेगी और वो विजिबल रीजन में आ जाएगी। इस वजह से कैरेट जो होती है ना वो हमें रेड कलर की दिखाई देती है, क्योंकि कैरेट के अंदर जो कैरेटीन होता है उसके अंदर 11 डबल बॉन्ड होते हैं, ठीक है, तो वो विजिबल रीजन के अंदर आ जाती है उनकी ट्रांजिशंस, और इस वजह से कैरेट हमें रेड कलर की दिखाई देती है। अगर मॉलिक्यूल्स जैसे मिथाइल अमाइन हमारे पास में, अब मिथाइल अमाइन का क्या फॉर्मूला है, C H three N H two, तो C H three N H two में सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स तो हमारे पास में है ही, यहाँ पे हमारे पास में लोन पेयर भी है नाइट्रोजन के पास में, तो नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन भी है। तो यहाँ पे जो ट्रांजिशन होगी ऐसे मॉलिक्यूल के अंदर, यहाँ पे पाई ऑर्बिटल तो कोई है ही नहीं, तो यहाँ पे जितनी भी ट्रांजिशन होंगी ना वो N to pi star transition होंगी, ठीक है, क्योंकि नॉन बॉन्डिंग में हमारे पास में इलेक्ट्रॉन पड़े हैं, नॉन बॉन्डिंग में, ये नॉन बॉन्डिंग में हमारे पास में इलेक्ट्रॉन है, अभी मैंने आपको बनाया बताया था C H three N H two. तो ये जो नॉन बॉन्डिंग वाले इलेक्ट्रॉन हैं, ये रहे वो इलेक्ट्रॉन, ये एन टू पाई स्टार में चले जाएँगे और एन टू पाई स्टार में आपको दिखाई दे रहा होगा पाई से पाई स्टार के लिए भी एनर्जी, पाई से पाई स्टार से भी कम एनर्जी की रिक्वायरमेंट पड़ रही है, यानी कि ये और भी विजिबल रीजन में आ जाएगा। और all electron transition in organic compounds do not occur in ultraviolet region, वो सारे के सारे हमें विजिबल रीजन में शो होती हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि उनकी जो वेवलेंथ होती है वो ग्रेटर होती है 180 नैनोमीटर से, तो इस वजह से ऑलमोस्ट ऑर्गेनिक कंपाउंड हमें कलर्ड लुक होते हैं क्योंकि विजिबल रीजन में ट्रांजिशन होती है। सच ग्रुप्स को हम क्या बोलते हैं, क्रोमोफोर्स बोलते हैं। ऐसे ग्रुप्स जिनकी ट्रांजिशन विजिबल रीजन के अंदर होती है, 180 नैनोमीटर से ज़्यादा वेवलेंथ के अंदर होती है, उनको हम क्रोमोफोर्स बोलते हैं। क्रोमोफोर, क्रोमो मीन्स कलर, ठीक है, और फोर्स मीन्स कंपाउंड। तो ऐसे कंपाउंड जो कलर शो करते हैं उनको हम क्रोमोफोर बोलते हैं, ठीक है। इसी के साथ आपका चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। अच्छा, एक बार एक टॉपिक और कर लेते हैं छोटा सा इसके साथ में, इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक बैंड्स। अब इंटेंसिटी तो बहुत ईजी है कि भाई यहाँ पे है ना <clears throat> electron अगर पाई से पाई स्टार में जा रहा है तो वेव फंक्शन का साइन यहाँ पे चेंज नहीं होता और ओवरलैपिंग भी परफेक्ट होती है। भाई पाई से पाई पाई ओवरलैपिंग होगी ना तो सेम <clears throat> field में इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है यहाँ पे, तो यहाँ पे जो ट्रांजिशन होगी वो हाई इंटेंसिटी की होगी। लेकिन N to pi star transition अगर हमारे पास में हो रही है, N to pi star transition के अंदर क्या हो रहा है, एन की और पाई स्टार की ओवरलैपिंग ईजीली अच्छे से नहीं हो पाती है क्योंकि उनकी वो एक दूसरे के पैरेलल नहीं उनकी स्पिन। इस वजह से N two pi star band जितने भी होते हैं वो वीक इंटेंसिटी के होते हैं। ठीक है, इसी के साथ आप, आपका चैप्टर कंप्लीट होता होता है स्पेक्ट्रोस्कोपी का। Good bye class.